यह कहावत आपने जरूर सुनी होगी, जब कोई चीज प्यार से न मिले तो उसे छीन लेना चाहिए। और आज भारत वीटो पावर के लिए कुछ ऐसा ही करने की तैयारी में है। आपको यह जानकर हैरानी होगी कि दुनिया के सबसे ताकतवर देशों ने भारत का पूरा समर्थन करना शुरू कर दिया है। इस खबर का पूरा विश्लेषण जानने के लिए बने रहें। भारत की इस बढ़ती ताकत के लिए एक लाइक जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। अमेरिका, फ्रांस, रूस और अब ब्रिटेन के समर्थन के बाद संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में भारत की स्थायी सदस्यता की दावेदारी मजबूत होती जा रही है, लेकिन चीन अभी भी एक प्रमुख बाधा बना हुआ है। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना को 7 दशक से अधिक समय हो चुका है और तब से दुनिया काफी बदल चुकी है, लेकिन सुरक्षा परिषद का ढांचा अभी भी वही है। भारत ने लगातार सुरक्षा परिषद में सुधार और अपनी स्थायी सदस्यता की वकालत की है। हाल ही में अमेरिका और फ्रांस के बाद ब्रिटेन ने भी भारत को सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य बनाने का समर्थन किया है। रूस पहले से ही भारत के पक्ष में है। इसके बावजूद चीन भारत की इस दावेदारी का विरोध कर रहा है। यूएनएससी में 5 स्थायी सदस्यों में से केवल चीन ही है जो भारत का समर्थन नहीं कर रहा है। पिछले सप्ताह अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने भारत की स्थायी सदस्यता का समर्थन किया था और इसके बाद फ्रांस के राष्ट्रपति इमैनुएल मैक्रों ने भी संयुक्त राष्ट्र महासभा के 79वें सत्र में यह घोषणा की कि फ्रांस भी भारत की स्थायी सदस्यता का समर्थन करता है। अब ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कीर स्टार्मर ने भी इस समर्थन में अपनी सहमति जताई है। सुरक्षा परिषद को अधिक प्रतिनिधित्व वाला निकाय बनाने की आवश्यकता पर जोर देते हुए स्टार्मर ने कहा कि परिषद को राजनीति से जकड़ी हुई स्थिति से बाहर आकर कार्रवाई में सक्षम बनना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने अफ्रीकी देशों के स्थायी प्रतिनिधित्व और ब्राजील, भारत, जापान और जर्मनी को स्थायी सदस्य बनाने की बात कही। भारत लंबे समय से यूएनएससी में सुधार की मांग कर रहा है। 1945 में स्थापित यह 15 सदस्यीय परिषद अब वैश्विक भू राजनीतिक परिदृश्य का सही ढंग से प्रतिनिधित्व नहीं करती। वर्तमान स्थिति को देखते हुए परिषद के स्थायी सदस्यों की संख्या का विस्तार आवश्यक हो गया है। भारत ने 2021 से 2022 तक सुरक्षा परिषद में अस्थायी सदस्य के रूप में भी अपनी भूमिका निभाई है। फ्रांसीसी राष्ट्रपति मैक्रों ने भी यूएनएससी में सुधार की आवश्यकता पर जोर दिया और कहा कि परिषद को अधिक प्रतिनिधित्व देने की आवश्यकता है। उन्होंने स्पष्ट रूप से कहा कि जर्मनी, जापान, भारत और ब्राजील को स्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया जाना चाहिए। साथ ही अफ्रीकी प्रतिनिधित्व के लिए भी उचित कदम उठाए जाने चाहिए।
यूएन महासचिव एंटोनियो गुटेरेस ने भी सुरक्षा परिषद में सुधार की मांग की और कहा कि अगर इसकी संरचना और कार्यप्रणाली में सुधार नहीं किया गया तो यह अपनी विश्वसनीयता खो देगा। हालांकि सुरक्षा परिषद के 5 स्थायी सदस्यों में से केवल चीन ही ऐसा देश है जो भारत की स्थायी सदस्यता का विरोध कर रहा है। इसके पीछे मुख्य कारण भारत और चीन के बीच क्षेत्रीय और राजनीतिक मतभेद हैं। इसके अलावा चीन जापान की स्थायी सदस्यता का भी विरोध करता है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों के पास वीटो पावर है, जिससे वे वैश्विक संकटों और संघर्षों में अहम भूमिका निभाते हैं। हालांकि वर्तमान में परिषद बदलते वैश्विक परिदृश्य के साथ तालमेल नहीं बिठा पाई है। सुरक्षा परिषद में अफ्रीका या भारत जैसे महत्वपूर्ण क्षेत्रों का प्रतिनिधित्व नहीं है। अमेरिका के जाने माने उद्योगपति एलन मस्क ने भी इस बात पर हैरानी जताई कि भारत को अभी तक सुरक्षा परिषद की स्थायी सदस्यता नहीं मिली है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में सुधार और स्थायी सदस्यता का मुद्दा जटिल और कई देशों के हितों से जुड़ा हुआ है। भारत की स्थायी सदस्यता की मांग और उसका समर्थन लगातार बढ़ रहा है, लेकिन चीन का विरोध इसे एक जटिल मुद्दा बना रहा है। संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के 5 स्थायी सदस्यों P5 को 1945 में द्वितीय विश्व युद्ध के विजेताओं के रूप में यह अधिकार मिला। इनमें अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन शामिल हैं। ये देश वैश्विक शक्ति संरचना के प्रतीक माने जाते हैं और इनके पास विशेष वीटो पावर है जो किसी भी निर्णय को रोकने में सक्षम बनाता है। जब यूएनएससी की स्थापना हुई थी तब भारत इस स्थिति में नहीं था कि उसे इस क्लब में शामिल किया जा सके। भले ही भारत आज दुनिया की बड़ी आर्थिक और राजनीतिक शक्ति बन चुका है, लेकिन यह वीटो पावर प्राप्त करने के लिए पर्याप्त नहीं है। कई देशों और विशेष रूप से P5 देशों में अभी भी भारत को स्थायी सदस्य के रूप में देखने में संदेह है, क्योंकि यह उनके विशेषाधिकारों को चुनौती दे सकता है। संयुक्त राष्ट्र में सुधार की आवश्यकता को लंबे समय से महसूस किया जा रहा है, लेकिन सुधार प्रक्रिया में वीटो पावर से जुड़े मामलों पर आम सहमति नहीं बन पाई है। यूएनएससी में स्थायी सदस्यता के विस्तार को लेकर कई देश असहमत हैं, जिनमें P5 भी शामिल हैं। अगर नए देशों को स्थायी सदस्यता दी जाती है तो इससे वीटो पावर के उपयोग में असमानता पैदा हो सकती है। भारत और चीन के बीच कई राजनीतिक और सीमा विवाद हैं। चीन हमेशा से भारत की यूएनएससी स्थायी सदस्यता के विरोध में रहा है, खासकर तब जब भारत की सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता की मांग बढ़ती है। चीन का मानना है कि अगर भारत को वीटो पावर मिलती है तो इससे उसकी स्थिति कमजोर हो सकती है। हालांकि भारत को कई देशों का समर्थन मिला है, फिर भी वीटो पावर के लिए सभी P5 देशों की सहमति जरूरी है।
अब तक भारत इस संबंध में सभी स्थायी सदस्यों का पूर्ण समर्थन हासिल नहीं कर पाया है। इसके साथ ही अन्य उभरते देश भी सुरक्षा परिषद में अपने अधिकारों के लिए संघर्ष कर रहे हैं, जैसे जापान, जर्मनी और ब्राजील, जिससे यह मुद्दा और जटिल हो गया है। भारत भले ही एक तेजी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था हो, लेकिन अभी भी सामाजिक और आंतरिक चुनौतियों का सामना कर रहा है। गरीबी, स्वास्थ्य सेवाओं की कमी, शिक्षा की समस्याएं और आतंकवाद जैसे मुद्दे वैश्विक स्तर पर भारत की छवि को प्रभावित कर सकते हैं। कुछ देश इस बात पर जोर देते हैं कि भारत को पहले अपने आंतरिक विकास पर ध्यान देना चाहिए। वीटो पावर प्राप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में स्थायित्व और समर्थन की आवश्यकता होती है। भारत अपने इतिहास में गुटनिरपेक्ष आंदोलन का प्रमुख सदस्य रहा है, जो उसे पश्चिमी देशों के समर्थन से दूर कर सकता था। हालांकि वर्तमान में भारत की विदेश नीति में लचीलापन आया है, फिर भी उसके संबंध P5 देशों के साथ संतुलित नहीं हो पाए हैं। भारत लगातार अपने वीटो पावर और स्थायी सदस्यता के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर आवाज उठाता आ रहा है। इसके लिए भारत ने कई देशों के साथ कूटनीतिक संबंधों को मजबूत किया है, लेकिन यह सिर्फ कूटनीति से नहीं बल्कि यूएनएससी में व्यापक सुधार के साथ ही संभव होगा। G4 समूह। भारत, ब्राजील, जर्मनी और जापान ने मिलकर G4 समूह बनाया है, जो संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद में स्थायी सदस्यता के लिए दबाव बना रहा है। यह समूह सामूहिक रूप से यह मांग करता है कि सुरक्षा परिषद का विस्तार किया जाए और उन्हें स्थायी सदस्यता दी जाए।